दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन के अंदर कोई भी एसएमएस नहीं आता है और आप भी Oppo mobile phone use करते हैं और आपके भी Oppo mobile phone के अंदर कोई भी आपको एसएमएस सेंड करता है और वो आपके मैसेज में आपको देखने को नहीं मिलता है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करेंगे वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि आखिरकार अगर कोई भी एसएमएस हमें रिसीव ना हो तो हम यहाँ पे इस प्रॉब्लम को कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करने क्या है, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको सेटिंग ओपन करना है। जैसे आप यहाँ पे सेटिंग ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको अपना सेटिंग चेकआउट करना पड़ेगा, कहीं आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर सिस्टम में अपडेट तो नहीं आया है। तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा सिस्टम अपडेट, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप सिस्टम अपडेट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको कुछ सेकेंड का वेट करना है और अगर कोई भी अपडेट आया होगा तो यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा और अपने मोबाइल फ़ोन को आप अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद फिर भी अगर कोई भी आपको एसएमएस रिसीव नहीं होता है तो फिर आपको करना क्या है, आपको अपना मैसेंजर एप्लीकेशन ओपन करना है। जैसे आप यहाँ पे अपना मैसेंजर एप्लीकेशन ओपन करेंगे, आपके सामने इस तरह की ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पे आपको करना क्या है, देखने को मिलेगा आपको इस कोने में आपको सेटिंग का आइकन, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको ये देखना पड़ेगा कि आपने कहीं कोई भी नंबर आपने ब्लॉक लिस्ट में तो नहीं डाल दिया है जो उस नंबर से कोई भी एसएमएस आता है और वो आपको देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिल जाती है आपको एंटी हरासमेंट के नाम से, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का सेटिंग आ जाएगा और ये सेटिंग आपको ब्लॉक से रिलेटेड मिलेगा और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है आपको कॉल ब्लॉकिंग और यहाँ पे आपको ब्लॉक एसएमएस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको ब्लॉक एसएमएस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके वीक कीवर्ड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखने को मिलेगा कीवर्ड फॉर्म स्पैम मैसेज और यहाँ पे मिल जाता है आपको block message from unknown numbers. तो सबसे पहले आपको ये चेकआउट करना है कि अगर आपने यहाँ पे कोई भी कीवर्ड टाइप करके रखा होगा, जैसे आपका लव हो गया या दोस्तों हो गया आपका यहाँ पे दोस्तों या ही, तो दोस्तों क्या होता है कि आपके उसी वर्ड से रिलेटेड अगर कोई भी वर्ड सेंड करता है मैसेज के अंदर तो वो वो मैसेज आपका रिसीव नहीं होता है और वो मैसेज आपका ब्लॉक हो जाता है। उसी प्रकार यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अननोन नंबर्स। अगर आपके पास अननोन नंबर से कोई भी एसएमएस रिसीव नहीं हो रहा है तो इस सेटिंग को आपको यहाँ से बंद कर देना है। अगर आपने इस सेटिंग को इनेबल करके रखा है तो, तो यहाँ से आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अगर कोई आपको कांटेक्ट में यानी कि आपका उसका नंबर सेव है और उसका मैसेज आपको रिसीव नहीं होता है तो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे आपको ब्लैक लिस्ट का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको उसके नंबर को देखना पड़ेगा जो मैसेज आपको सेंड करता है, कहीं उसका मोबाइल नंबर आपने ब्लैक लिस्ट में ऐड तो नहीं कर दिया है। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा और उसके बाद अगर उसका नंबर देखने को मिल जाता है तो आपको यहाँ से रिमूव कर देना है, आपको इस पर क्लिक करना है या दोस्तों आपको यहाँ पे एडिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे आपको इस पर टिक लगाना है और यहाँ से आपको रिमूव कर देना है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अगर आपने पहले से किसी भी नंबर को ब्लॉक करके रखा है और उससे कोई भी आपको एसएमएस सेंड किया गया है तो वो कैसे देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर की तरफ आपको एक आल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा आपको आल, अनरीड और यहाँ पे ब्लॉक्ड का ऑप्शन। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ब्लॉक्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप ब्लॉक्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे जितने सारे आपके ब्लॉक्ड मैसेज होंगे यानी कि ब्लॉक नंबरों से मैसेज सेंड किए जाएंगे वो यहाँ पे सारे देखने को मिल जाएंगे। तो ऐसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको करना क्या है, आपको जो भी आपका मैसेंजर एप्लीकेशन हो उस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करेंगे आपके सामने आई बटन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप आई बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज आएगा और यहाँ पे आपको एक सेटिंग चेकआउट करना पड़ेगा, देखने को मिलेगा ऐप परमिशन के नाम से, आपको इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको ये देखना पड़ेगा कि आपने एसएमएस और स्टोरेज और माइक्रोफोन की परमिशन को आपने अलाउ करके रखा है या नहीं। अगर आपने अलाउ नहीं किया है तो इन परमिशन को आपको अलाउ कर देना है, उसके बाद सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा स्टोरेज यूजेस, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको मिल जाता है क्लियर चेस का ऑप्शन। एक बार यहाँ से अपने आपको देखने को मिलेगा चेस क्लियर, तो आपको इसे क्लियर कर देना है। उसके बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे मिलेगा फोर्स स्टॉप का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है और एक बार अपने यहाँ पे मैसेंजर एप्लीकेशन को आपको फोर्स स्टॉप कर देना है और बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे रिसेंट बार से इस एप्लीकेशन को हटा देना है। हटाने के बाद एक बार अपने मोबाइल फ़ोन को यहाँ से आपको एरोप्लेन मोड में लगाना है। जैसे आप यहाँ पे एरोप्लेन मोड में लगा देंगे उसके बाद क्या होगा कि आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार यहाँ से आपको स्विच ऑफ कर देना है या दोस्तों आपको रीस्टार्ट कर देना है अपने मोबाइल फ़ोन को। तो ऐसे आप जब कर देंगे तो आपका सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।